C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा 6 की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत में संकलित एक पाठ की ध्वनि प्रस्तुति। पाठ का शीर्षक है नौकर।
आश्रम में गांधी कई ऐसे काम भी करते थे जिन्हें आमतौर पर नौकर चाकर करते हैं। जिस जमाने में वे बैरिस्ट्री से हजारों रुपए कमाते थे, उस समय भी वे प्रतिदिन सुबह अपने हाथ से चक्की पर आटा पीसा करते थे। चक्की चलाने में कस्तूरबा और उनके लड़के भी हाथ बटाते थे। इस प्रकार घर में रोटी बनाने के लिए महीन या मोटा आटा वे खुद पीस लेते थे। साबरमती आश्रम में भी गांधी ने पिसाई का काम जारी रखा। वो चक्की को ठीक करने में कभी-कभी घंटों मेहनत करते थे। एक बार एक कार्यकर्ता ने कहा कि
बापू, आश्रम में आटा कम पड़ गया है।
हम्म। <laughs> तो कोई बात नहीं, मैं पीस देता हूँ।
आप
आटा पिसवाने में हाथ बटाने के लिए गांधी फौरन उठकर खड़े हो गए। गेहूँ पीसने से पहले उसे बीन कर साफ करने पर वो जोर देते थे। कौपीनधारी इस महान व्यक्ति को अनाज बीनते देखकर उनसे मिलने वाले लोग हैरत में पड़ जाते थे।
अरे बापू, बापू, ये बिल्कुल, ये तो हमें करना चाहिए, ये हमारे लिए।
बाहरी लोगों के सामने शारीरिक मेहनत का काम करते गांधी को शर्म नहीं लगती थी। एक बार उनके पास कॉलेज के कोई छात्र मिलने आए। उनको अंग्रेजी भाषा के अपने ज्ञान का बड़ा गर्व था। गांधी से बातचीत के अंत में वे बोले,
बापू, यदि मैं आपकी कोई सेवा कर सकूँ तो मुझे अवश्य बताएँ।
<laughs> अवश्य बताऊँगा बताऊँगा। <laughs>
उन्हें आशा थी कि बापू उन्हें कुछ लिखने पढ़ने का काम देंगे। <laughs> गांधी ने उनके मन की बात ताड़ ली और बोले,
<laughs> अगर आपके पास समय हो तो इस थाली के गेहूँ बीन डालिए।
बापू मैं ओ ठीक है।
आगंतुक बड़ी मुश्किल में पड़ गए। <laughs> लेकिन अब तो कोई चारा नहीं था। एक घंटे तक गेहूँ बीनने के बाद वो थक गए और गांधी से विदा मांग चल दिए।
अच्छा बापू मैं चलता हूँ।
<laughs> ठीक है, फिर आना।
जी जी जी।
कुछ वर्षों तक गांधी ने आश्रम के भंडार का काम संभालने में मदद दी।
रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। रघुपति राघव राजा राम पतित पावन।
सवेरे की प्रार्थना के बाद वे रसोई घर में जाकर सब्ज़ियाँ छीलते थे। रसोई घर या भंडारे में अगर वो कहीं गंदगी या मकड़ी का जाला देख पाते थे तो अपने साथियों को आड़े हाथों लेते थे।
अरे भैया यहाँ सब्ज़ियाँ रखी हैं, खाने का सामान रखा है और इतने जाले लगे हुए हैं। ये हाँ हाँ साफ़ करिए ये सब।
मैं अभी साफ़ कर देता हूँ बापू।
उन्हें सब्ज़ी, फल और अनाज के पौष्टिक गुणों का ज्ञान था। एक बार एक आश्रमवासी ने बिना धोए आलू काट दिए। गांधी ने उसे समझाया कि
देखो भाई, आलू और नींबू को बिना धोए नहीं काटना चाहिए कभी। हाँ ध्यान रखना आगे से।
जी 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 बापू। जी।
एक बार एक आश्रमवासी को कुछ ऐसे केले दिए गए जिनके छिलकों पर काले चकते पड़ गए थे। उसने बहुत बुरा माना। तब गांधी ने उसे समझाया,
सुनो भाई, ये जल्दी पच जाते हैं और तुम्हें खास तौर पर इसलिए दिए गए हैं कि तुम्हारा हाजमा कमज़ोर है, समझे?
<laughs> जी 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 बापू।
हाँ हाँ हाँ।
गांधी आश्रम वासियों को अक्सर स्वयं ही भोजन परोसते थे। इस कारण वे बेचारे बेस्वाद उबली हुई चीज़ों के विरुद्ध कुछ कह भी नहीं पाते थे। दक्षिण अफ्रीका की एक जेल में वे सैकड़ों कैदियों को दिन में दो बार भोजन परोसने का कार्य कर भी चुके थे।
हाँ अरे बैठ जाओ, यहीं बैठ जाओ।
अरे नहीं बैठिए।
हाँ हाँ। और कुछ चाहिए तो बताना।
नहीं शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया।
लो, हाँ खाओ खाओ।
आश्रम का एक नियम ये था कि सब लोग अपने बर्तन खुद साफ़ करें। रसोई के बर्तन बारी-बारी से कुछ लोग दल बांधकर धोते थे। एक दिन गांधी ने बड़े-बड़े पतीलों को खुद साफ़ करने का काम अपने ऊपर लिया।
कितनी कालिख लगी हुई है इन पतीलों में। हाँ हाँ ये।
इन पतीलों की पेंदी में खूब कालिख लगी थी। राख भरे हाथों से वो एक पतीले को खूब ज़ोर-ज़ोर से रगड़ने में लगे हुए थे कि तभी कस्तूरबा वहाँ आ गई। उन्होंने पतीले को पकड़ लिया और बोली,
ये काम आपका नहीं है बापू। इसे करने को और बहुत से लोग हैं। दीजिए, मुझे दीजिए, मैं करती हूँ।
लो भाई, ठीक है।
गांधी को लगा कि उनकी बात मान लेने में ही बुद्धिमानी है और वे चुपचाप कस्तूरबा को उन बर्तनों की सफ़ाई सौंपकर चले आए। बर्तन एकदम चमकते ना हो, तब तक गांधी को संतोष नहीं होता था। एक बार जेल में उनको जो मददगार दिया गया था, उसके काम से असंतुष्ट होकर उन्होंने बताया था कि वे खुद कैसे लोहे के बर्तनों को भी मांज कर चांदी सा चमका सकते थे।
देखो, इन लोहे के बर्तनों को मैं चांदी की तरह चमका सकता हूँ, समझे? जरा ज़ोर लगाओ, चमक जाएँगे। शाबाश।
जी बापू लगाता हूँ।
हाँ, ऐसे ऐसे, शाबाश शाबाश।
जब आश्रम का निर्माण हो रहा था, उस समय वहाँ आने वाले कुछ मेहमानों को तंबुओं में सोना पड़ता था। एक नवागत को पता नहीं था कि अपना बिस्तर कहाँ रखना चाहिए, इसलिए उसने बिस्तर को लपेट कर रख दिया और ये पता लगाने गया कि उसे कहाँ रखना है।
बिस्तर तो रख दिया। अब सुनिए सुनिए भाई साहब मैंने वो बिस्तर रखा है उसे कहाँ रखूँ? अच्छा।
अरे भाई, ये है आपका बिस्तर।
अरे ये क्या? अरे ये बापू मेरा बिस्तर ला रहे हैं। बा, बापू आप?
लौटते समय उसने देखा कि गांधी खुद उसका बिस्तर कंधे पर उठाए रखने चले जा रहे हैं। आश्रम के लिए बाहर बने कुएँ से पानी खींचने का काम भी वे रोज करते थे। एक दिन गांधी कुछ अस्वस्थ थे और चक्की पर आटा पीसने के काम में हिस्सा बटा चुके थे। उनके एक साथी ने उन्हें थकावट से बचाने के लिए अन्य आश्रमवासियों की सहायता से सभी बड़े छोटे बर्तनों में पानी भर डाला।
अरे बापू की तबीयत आज ठीक नहीं है, ये सारे बर्तन भर देते।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ हाँ।
लाइए लाइए।
हाँ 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 अरे आराम से।
गांधी को ये बात पसंद नहीं आई। मन में कुछ ठेस भी लगी।
अरे, इन लोगों ने सारा पानी भरकर रख दिया।
उन्होंने बच्चों के नहाने का एक टब उठा लिया और कुएँ से उसमें पानी भरकर टब को सिर पर उठाकर आश्रम में ले आए। बेचारे कार्यकर्ता को बहुत पछतावा हुआ।
बड़ी भूल हो गई, हमें बापू से पूछ लेना चाहिए था। हाँ हाँ।
शरीर से जब तक बिल्कुल लाचारी ना हो, तब तक गांधी को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं थी कि महात्मा या बूढ़े होने के कारण उनको अपने हिस्से का दैनिक शारीरिक श्रम न करना पड़े। उनमें हर प्रकार का काम करने की अद्भुत क्षमता और शक्ति थी। वो थकान का नाम भी नहीं जानते थे।
दक्षिण अफ्रीका में बोअर युद्ध के दौरान उन्होंने घायलों को स्ट्रेचर पर लादकर एक-एक दिन में 25-25 मील तक ढोया था। वो मीलों पैदल चल सकते थे। दक्षिण अफ्रीका में जब वे टॉल्स्टॉय बाड़ी में रहते थे, तब पास के शहर में कोई काम होने पर दिन में अक्सर 42 मील तक पैदल चलते थे। इसके लिए वे घर में बना कुछ नाश्ता साथ लेकर सुबह दो बजे ही निकल पड़ते थे। शहर में खरीदारी करते और शाम होते-होते वापस फार्म पर लौट आते थे। उनके अन्य साथी भी उनके इस उदाहरण का खुशी-खुशी अनुकरण करते थे। एक बार किसी तालाब की भराई का काम चल रहा था।
हाँ
अरे
थोड़ा थोड़ी मिट्टी इधर डालो भाई।
इधर लाओ इधर इधर डालो। हाँ हाँ ये ठीक है यहाँ डाल दो। हाँ हाँ वाह वाह चलो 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 भाई चलते चलते हैं।
हाँ।
एक सुबह काम खत्म करके वे लोग फावड़े, कुदाल और टोकरियाँ लिए जब वापस लौटे तो देखते हैं कि गांधी ने उनके लिए तश्तरियों में नाश्ते के लिए फल आदि तैयार करके रखे हैं।
अरे ये क्या? अरे बापू ने तो फल वगैरह सब रख हमारे तो नाश्ते का इंतज़ाम कर दिया।
बापू ने तो सारी तैयारी कर रखी है। हाँ।
एक साथी ने पूछा,
अरे फल वगैरह सब रख दिए।
बापू आपने हम लोगों के लिए सब कष्ट क्यों किया?
हाँ बापू।
क्या ये उचित है कि, कि हम आपसे सेवा कराएँ?
हाँ आप
<laughs> क्यों नहीं? अरे भाई मैं जानता था कि तुम लोग थके मांदे लौटोगे। तुम्हारा नाश्ता तैयार करने के लिए मेरे पास खाली समय था।
दक्षिण अफ्रीका में रहने वाले भारतीयों के जाने-माने नेता के रूप में गांधी भारतीय प्रवासियों की मांगों को ब्रिटिश सरकार के सामने रखने के लिए एक बार लंदन गए। वहाँ उन्हें भारतीय छात्रों ने एक शाकाहारी भोज में निमंत्रित किया। छात्रों ने इस अवसर के लिए स्वयं ही शाकाहारी भोजन तैयार करने का निश्चय किया था।
अरे भाई सुनो बापू आने वाले हैं। हम जल्दी से सारे खाने की तैयारी करते हैं ठीक है ना?
हाँ चलो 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 चलो।
चलो चलो सब काटते हैं चलिए। तुम भी करो तुम भी करो हाँ तुम ये करो हाँ इसको काटना
हाँ क्यों नहीं? लो लो ये मैं कर
तीसरे पहर दो बजे एक दुबला पतला और छरहरा आदमी आकर उनमें शामिल हो गया और तश्तरियाँ धोने, सब्ज़ी साफ़ करने और अन्य छुटपुट काम करने में उनकी मदद करने लगा।
लाओ ये तो मैं कर दूँगा ये मैं कर देता हूँ हाँ हाँ लाओ
नहीं नहीं आप आप रहने दीजिए इसको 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 मैं
बाद में छात्रों का नेता वहाँ आया तो क्या देखता है कि वो दुबला पतला आदमी और कोई नहीं, उस शाम को भोज में निमंत्रित उनके सम्मानित अतिथि गांधी थे। <laughs> गांधी दूसरों से काम लेने में बहुत सख्त थे, लेकिन अपने लिए दूसरों से काम कराना उन्हें नापसंद था। एक बार एक राजनीतिक सम्मेलन से गांधी जब अपने डेरे पर लौटे तो रात हो गई थी। सोने से पहले वे अपने कमरे का फर्श बुहार रहे थे। उस समय रात के दस बजे थे। एक कार्यकर्ता ने दौड़कर गांधी के हाथ से बुहारी ले ली।
अरे बापू ये क्या लाइए मुझे दीजिए।
अरे नहीं भाई, मैं साफ़ कर तो रहा हूँ।
मुझे दीजिए।
जब गांधी गाँव का दौरा कर रहे होते, उस समय रात को यदि लिखते समय लालटेन का तेल खत्म हो जाता तो वे चंद्रमा की रोशनी में ही पत्र पूरा कर लेना ज़्यादा पसंद करते थे। लेकिन सोते हुए अपने किसी थके हुए साथी को नहीं जगाते थे। नोआखली पद यात्रा के समय गांधी ने अपने शिविर में केवल दो आदमियों को ही रहने की अनुमति दी। इन दोनों को ये नहीं मालूम था कि खाखरा कैसे बनाया जाता है। इस पर गांधी स्वयं रसोई में जा बैठे और निपुण रसोइये की तरह उन्होंने खाखरा बनाने की विधि बताई।
देखो, इसे इसमें मिलाओ। हाँ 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 अब इसको मुट्ठी से इसको।
जी
<laughs> उस समय गांधी की अवस्था अठहत्तर वर्ष की थी। <laughs> गांधी को बच्चों से बहुत प्रेम था। अपने बच्चों के जन्म के दो माह बाद उन्होंने कभी किसी दाई को बच्चे की देखभाल के लिए नहीं रखा। वे मानते थे कि बच्चे के विकास के लिए माँ-बाप का प्यार और उनकी देखभाल अनिवार्य है। वे माँ की तरह बच्चों की देखभाल कर सकते थे, खिला पिला और बहला सकते थे। एक बार दक्षिण अफ्रीका में जेल से छूटने के बाद घर लौटने पर उन्होंने देखा कि उनके मित्र की पत्नी श्रीमती पोलक बहुत ही दुबली और कमज़ोर हो गई हैं।
उनका बच्चा उनका दूध पीना छोड़ता ही नहीं था और वो उसका दूध छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। बच्चा उन्हें चैन नहीं लेने देता था और रो रो कर उन्हें जगाए रखता था।
अल बस मुन्ना बस, चुप हो जा, रोते नहीं। ले ले ले।
गांधी जिस दिन लौटे, उसी रात से उन्होंने बच्चे की देखभाल का काम अपने हाथों में ले लिया। सारे दिन बड़ी मेहनत करने, सभाओं में भाषण देने के बाद चार मील पैदल चलकर गांधी कभी-कभी रात को एक बजे घर पहुँचते थे और बच्चे को श्रीमती पोलक के बिस्तर पर से उठाकर अपने बिस्तर पर लिटा लेते थे। वो चारपाई के पास एक बर्तन में पानी भरकर रख लेते ताकि यदि बच्चे को प्यास लगे तो उसे पिला दें। लेकिन इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। बच्चा कभी नहीं रोता और उनकी चारपाई पर रात में आराम से सोता रहता था। एक पखवाड़े तक माँ से अलग सुलाने के बाद बच्चे ने माँ का दूध छोड़ दिया। गांधी अपने से बड़ों का बड़ा आदर करते थे। दक्षिण अफ्रीका में गोखले गांधी के साथ ठहरे हुए थे। उस समय गांधी ने उनके दुपट्टे पर स्त्री की। वो उनका बिस्तर ठीक करते थे, उनको भोजन परोसते थे और उनके पैर दबाने को भी तैयार रहते थे।
अरे अरे क्या कर रहे हैं आप?
अरे नहीं नहीं, कोई बात नहीं। थोड़ा और।
गोखले बहुत मना करते थे, लेकिन गांधी नहीं मानते थे। महात्मा कहलाने से बहुत पहले एक बार दक्षिण अफ्रीका से भारत आने पर गांधी कांग्रेस के अधिवेशन में गए। वहाँ उन्होंने गंदे पाखाने साफ़ किए और बाद में उन्होंने एक बड़े कांग्रेसी नेता से पूछा।
मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ?
नेता ने कहा,
आ, मेरे पास बहुत से पत्र इकट्ठे हो गए हैं जिनका जवाब देना है। मेरे पास कोई कारकुन नहीं है जिसे ये काम दूँ। क्या तुम ये काम करने को तैयार हो?
ज़रूर, मैं ऐसा कोई भी काम करने को तैयार हूँ जो मेरी सामर्थ्य से बाहर ना हो।
ये काम उन्होंने थोड़े ही समय में समाप्त कर डाला और इसके बाद उन्होंने उस नेता की कमीज के बटन आदि लगाने और उनकी अन्य सेवा का काम खुशी से किया।
जब कभी आश्रम में किसी सहायक को रखने की आवश्यकता होती थी, तब गांधी किसी हरिजन को रखने का आग्रह करते थे। उनका कहना था,
नौकरों को हमें वेतन भोगी मजदूर नहीं, अपने भाई के समान मानना चाहिए। इसमें कुछ कठिनाई हो सकती है, फिर भी हमारी कोशिश सर्वथा निष्फल नहीं जाएगी।
उन्हें ये मालूम ही न था कि किसी को नौकर की भांति कैसे रखें। एक बार भारत की जेल में उनके कई साथी कैदियों को उनकी सेवा टहल का काम सौंपा गया। एक आदमी उनके फल धोता या काटता, दूसरा बकरियों को दोहता, तीसरा उनके निजी नौकर की तरह काम करता और चौथा उनके पाखाने की सफ़ाई करता था। एक ब्राह्मण कैदी उनके बर्तन धोता था और दो गोरे यूरोपियन प्रतिदिन उनकी चारपाई बाहर निकालते थे। गांधी ने देखा कि इंग्लैंड में ऊँचे घरानों में घरेलू नौकरों को परिवार का आदमी माना जाता था। एक बार एक अंग्रेज़ के घर से विदा लेते समय उन्हें ये देखकर खुशी हुई कि घरेलू नौकरों का उनसे परिचय नौकरों की तरह नहीं, बल्कि परिवार के सदस्य के समान कराया गया। एक बार एक भारतीय सज्जन के यहाँ काफ़ी दिनों तक ठहरने के बाद गांधी जब चलने लगे, तब उस घर के नौकरों से उन्होंने विदा ली और कहा।
मैं कभी किसी को अपना नौकर नहीं समझता। उसे भाई या बहन ही माना है। और आप लोगों को भी मैं अपना भाई समझता हूँ। आपने मेरी जो सेवा की, उसका प्रतिदान देने की सामर्थ्य मुझमें नहीं है। लेकिन ईश्वर आपको इसका पूरा फल देंगे।
नौकर, अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम। विषय संयोजन संजय कुमार सुमन, निर्माण संचालन प्रभुदयाल खट्टर, आलेख अनु बंदोपाध्याय, कलाकार मंजू मैनी, राम मैनी, कीमती आनंद और विद्याभूषण, तकनीकी नियंत्रण सतीश लाड़े, ध्वन्यांकन अमिता भट्टी, निर्माण सहयोग दाऊदयाल चतुर्वेदी तथा निर्माण, ध्वनि संपादन और प्रस्तुति वंदना अरिमर्दन।